नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClickin का Daily Round-up show. आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। filmmaker अनुराग कश्यप और अभिनेत्री तापसी पन्नू के परिसरों पर Income Tax Department का छापा। दिल्ली नगर निगम उपचुनाव में बीजेपी का सूपड़ा साफ, आम आदमी पार्टी को 4 तो कांग्रेस को मिली 1 सीट। यूपी में फर्जी शिक्षकों पर कार्रवाई, लेकिन कौन है इस फर्जीवाड़े का जिम्मेदार? कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 14,989 नए मामले, एक्टिव केस बढ़कर 1.70 लाख हुए। filmmaker अनुराग कश्यप और अभिनेत्री तापसी पन्नू के मुंबई और पुणे स्थित परिसरों पर इनकम टैक्स की टीम ने छापेमारी की है। सूत्रों के नाम से यह दावा किया जा रहा है कि यह कार्रवाई एक कर चोरी मामले में की जा रही है। मुंबई और पुणे में करीब 20 जगहों पर आयकर विभाग की छापेमारी चल रही है। इसके साथ ही एक टैलेंट एजेंसी अनुराग कश्यप की फैंटम फिल्म्स और प्रोड्यूसर मधु मेंटेना के घरों पर भी छापेमारी जारी है। कश्यप और पन्नू अक्सर राष्ट्रीय मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखते हैं। हाल ही में किसान आंदोलन की ओर ध्यान आकर्षित करने वाली पॉप गायिका रिहाना के ट्वीट के बाद बड़े फिल्मी सितारों की प्रतिक्रिया पर तापसी पन्नू ने आलोचना की थी। इस मामले पर वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण की प्रतिक्रिया भी सामने आई है, जहां उन्होंने कहा, बीजेपी की टीम ए ने लोगों को भयभीत और प्रताड़ित करने का काम शुरू कर दिया है। इस देश ने कभी भी IT department, ED, NIA और पुलिस का ऐसा दुर्भावनापूर्ण इस्तेमाल नहीं देखा। दिल्ली नगर निगम के 5 वार्ड उपचुनाव में आम आदमी पार्टी ने 4 और कांग्रेस ने 1 सीट जीती। ये चुनाव काफी महत्वपूर्ण बताए जा रहे थे और इन्हें अगले साल होने वाले निगम चुनाव का सेमीफाइनल कहा जा रहा था। इस चुनाव में बीजेपी का सूपड़ा साफ हो गया, वो अपनी सिटिंग सीट भी गंवा बैठी, जबकि 4 वार्डों में आपने जीत हासिल की है। हालांकि उसके पास पहले भी इन पांचों में से 4 सीट थी, लेकिन वह अपनी एक अहम सीट कांग्रेस के हाथों गंवा बैठी। कांग्रेस ने यह एक सीट सबसे ज्यादा अंतर से जीती। इन चुनावों के कई मायने हैं जिसे समझने की जरूरत है। कई लोग इस परिणाम को भविष्य में बीजेपी की निगम में काबिज एक छत्र राज की विदाई बता रहे हैं, जबकि कांग्रेस द्वारा पिछले साल दंगे प्रभावित मुस्लिम इलाकों में भारी अंतर से जीत को अल्पसंख्यकों की कांग्रेस की तरफ वापसी और केजरीवाल से नाराजगी बता रहे हैं। उत्तर प्रदेश में फर्जी बेसिक शिक्षकों पर बड़ी कार्रवाई सामने आई है। शिक्षा परिषद के विद्यालयों में तैनात 812 शिक्षकों की सेवा समाप्त करने के साथ इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के भी आदेश हुए हैं। बताया जा रहा है कि इन शिक्षकों का आगरा विश्वविद्यालय की बीएड डिग्री के आधार पर चयन हुआ था, जिसे पिछले दिनों हाई कोर्ट ने फर्जी करार दे दिया था।
लेकिन यह पहली बार नहीं है। भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस का दावा करने वाली बीजेपी की योगी आदित्यनाथ सरकार में एक के बाद एक बेसिक शिक्षा विभाग में कई घोटालों का खुलासा हो रहा है। बावजूद बेसिक शिक्षा महकमा अपनी कोई जिम्मेदारी महसूस नहीं कर रहा। यूपी के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी भले ही ट्विटर पर दिल्ली के शिक्षा मंत्री को अपने प्रदेश के स्कूल बेहतर होने का चैलेंज देते हों, लेकिन माननीय मंत्री जी बार बार अपने ही विभाग में हो रहे घोटालों पर चुप्पी साध लेते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 3 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 14,989 नए मामले सामने आए हैं और 98 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच कोरोना से पीड़ित 13,123 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में 1,768 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर 1,11,39,516 हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक 1,57,346 मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित 97.06% यानी 1,08,12,044 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर 1.52% यानी 1,70,126 हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की 1,56,20,749 डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 7,68,730 वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClickin के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClickin देखने के लिए शुक्रिया।